लालू परिवार के ओपर ED की तलवार जो है वो लगातार लटक रही है बहुत सारे ऐसे विपक्षी दल है जिस पर ED और CBI की च्छापे मारी की जाही है छाखण में हिमल सोरीन की कुर्सी पर ED की तलवार जो है वो लटक रही है जहां विपक्षी दल इसको जान बूज कर की जा रही कारवाई बता रहा है तो वही सत्ता दल का कहना है कि जो भरस्थ है उस पर ED जैसी केंद्री एजंसिया काम कर रही है न्यूज बॉल इंडिया देख रहे हैं आप आपके साथ मैं हूं का जोन लरायन भारत एट नाइन में आज बात होगी लालू परिवार की क्योंकि लालू परिवार के ओपर ED की तलवार जो है वो लगातार लटक रही है और लालू ही क्यों बहुत सारे ऐसे विपक्षी दल है जिस पर ED और CBI की च्छापे मारी की जा रही है देखें लोकसभा चुनाब जैसे जैसे नस्दीक आ रहे हैं वैसे वैसे विपक्षी दलों की जो मुश्किले हैं वो लगातार बढ़ रही है एक तरफ बिहार में महा गडबंदन खत्म हो गया तो दूसरी तरफ जार्खट में हेमन सोरीन की कुर्सी पर ED की तलवा जो है वो लटक रही है लेकिन यहाँ पर हेमन सोरीन को लेकर एक जानकारी मिल रही है कि उन्होंने एक B प्लान तयार किया है अब सवाल यह है कि गडबंदन इंडिया गडबंदन कैसे बच पाएगा जहां विपक्षी दल इसको जान बूझ कर की जा रही कारवाई बता रहा है तो वही सत्ता दल का कहना है कि जो भरस्ट है उस पर ED जैसी केंद्री एजंसिया काम कर रही है यह उनका काम है इसलिए वो कर रहे है अगर बात बिहार की करें तो बिहार में महागडबंदन की सरकार गिरने के एक दिन बाद से ही आरजेरी प्रमुख लालु यादव के परिवार पर दुखों का पहाड तूड गया है दरसल लालु यादव पर प्रवतर निद्रशाले यानि कि ED ने सिकंजा कशना शुरू कर दिया बात 39 जनवरी की है जब सुभा ED के पटना जोनल दफ्तर ने लालु यादव से लैंड फॉर जॉब केस में पूश्टाज के लिए बुलाया था अब सवाल ये है कि क्या बीजपी को कोई डर है इसी वजह से ऐसा हो रहा है अब 30 जनवरी को तिजस्वी यादव से पूश्टाज हो रही है इस केस में ED ने चार्शीट भी दाखिल की है जिसमें लालु यादव की दो बेटियों मीसा भार्ती और हेमा यादव समेत उनकी पतनी राबडी देवी का भी नाम शामिल है चार्शीट में इस बात का जिकर किया गया है कि पूर्व मुख्य मंत्री और लालु यादव की पतनी राबडी देवी ने इस गोटाले से मिले पैसो से तिजस्वी यादव को दिल्ली में एक बंगला खरीद कर दिया है ये पीछे हैं तो ये पूरा मामला है और इस पूरे मामले में एक एक करके लालु परिवार का हर एक शक्स जो है वो फरस्ता हुआ नजर आ रहा है और लोग सबाद चुनाफ से पहले कहीं ना कहीं ये बड़ा फिर बदल देखा जा रहा है अब ऐसे में इस रिपोर्ट में विस्तार से समझते हैं कि लैंड फॉर्स कैम आखिर है क्या और लालु परिवार इसके अलावा किन-किन घोटालों में आरूपी है क्या जेडियों ने पहले ही बीजेपी के साथ शामिल होकर खुद को बचा लिया है क्यूंकि आर जेडी की जो नेता है मनुझा वो तो यहीं कहते हैं नजर आ रहे हैं कि शिकंजा तो उन पर भी कसता लेकिन वो डर गए और इसी वजह से वो एंड ये में वापिस शामिल हो है उस वक्त लालू यादव रेल मंत्री थे अब ऐसा दावा किया जाता है कि लालू ने इस पद पर रहते हुए लोगों को रेलवे में नौकरी देने के बदले उनसे जमीन ली थी 14 साल पुराना मामला है लेकिन इसे लेकर 18 मई 2023 को CBI ने केस तरश किया था CBI के मताबिक जब लालू यादव रेल मंत्री थे उस वक्त रेलवे में ग्रुप D के पदों पर सब्सिट्यूट के तौर पर भरती किया जाता है और उन लोगों के परिवार ने जमीन का सौधा भी किया तब उन्हें जमीन के बदले रेगुलर कर दिया गया CBI के मताबिक बिहार की राजधानी पटना में लालू यादव के परिवार ने इसी तरह 1.05 लाख वर्ग फिट जमीन पर कबजा कर रखा है CBI के मताबिक जमीन को लालू परिवार ने नकत दे कर खरीदा और उस वक्त इन जमीने को बेहत कम दामों में बेचा गया इस पूरे मामले के जार्ज के दौरान CBI ने ये भी पाया है कि उस वक्त जोनल रेलवे में सबसिट्यूट की हारिंग के लिए किसी तरह का विग्यापन या नोटिस तो कोई जारी नहीं किया जाता था लेकिन जिन लोगों ने लालू यादव के परिवारों को अपनी जमीन दी उनके परिवार के सदस्य को रेलवे में मुंबई, जबलपुर, कॉलकता, जैपुर और हाजिपुर में नौकरी दी गई है लालू यादव का जो परिवार है वो लेंड फोर जॉब भी नहीं, बहुत सारे ऐसे घोटाले हैं जिसमें आरूपी है IR CTC घोटाला, लालू प्रसाद यादव के रेल मंत्री रहते उन पर IR CTC घोटाले का आरूप है इस दरान लालू यादव, IR CTC के राच्री और पुरिस से दो होटल को लीज पर प्राइवेट कमपनी सुजाता होटल प्राइवेट लिमिटेट को दे दिया गया था इस पूरे मामले में CBI का आरूप है कि इन दोनों होटल्स को प्राइवेट कमपनी को लीज पर देने के बदले, इस कमपनी के मालिक ने लालू परिवार को बिहार की राच्थानी पटना के बेली रोड में लगभग तीन एकर जमीन दी थी CBI के मताबिक पटना की ये जमीन पहले डिलाइट कमपनी को दी गई थी जिसके बाद इसे राबडी देवी और तेजस्वी यादव की मालिकाना हक वाली लारा प्रोजेक्ट कमपनी प्राइवेट लिमिटेड को बेच दी गई इतना ही नहीं पहली बार जमीन खरिदने वाली कमपनी डिलाइट भी आरजेडी के कददावर नेता प्रेमचंद गुपता की पतनी सरला गुपता की है चारा घोटाला सान 1995 के दिसंबर बहिने में बिहार के उस वक्त के फाइनिंस कमिशनर वी एस तूबे अलग-अलग सरकारी विभागों की पॉफॉर्मेंस चेक कर रहे थे इस चेकिंग के दुरान उन्हें पता चला की पशुपालन विभाग में करोड रुपे की हेर फिर हुई है अब पशुपालन विभाग में सानों से फर्जिबिल के माधियम से करोड रुपे निकाले जा रहे हैं शुड़ो में फाइनिंस मिनिस्टर ने अनुमान लगाया कि हेरा फेरी 410 करोड रुपे की होगी लेकिन इस पूरे मामले की जब अच्छे से जाच होई तो रकम इससे कहीं जाधा बड़ी थी जाच से पता चला कि गोटाला 950 करोड रुपे से जाधा का है अब CBI ने साल 996 में इस गोटाले के मामले में 53 केस तरज किये इस 53 केसों में कुल 170 लोगों को आरूपी बनाये गया इनी में से एक थे लालू प्रसाद यादव उनके साथ पूर्वसांसद, जगदीश शर्मा, पब्लिक अकाउंट्स कमीटी के अध्यक्ष, धुरुव भगत, परशुपालन विभाग के ततकालीन सचीप, बेग जूलियस और परशुपालन विभाग के असिस्टेंट डारेक्टर, डॉक्टर कीयम प्रसाद का नाम भी शामिल था, 39 जनवरी के पूश्टाज में क्या के सवाल किये गए, इस पर भी नजर डालते हैं, बहुत जरूरी हो जाता है क्योंकि आने मेल समय में लोग सबार चनाव है और कहीं न कहीं पार्टिपिस का बड़ा असर पढ़ सकता है, सोंबार यानि 29 जनवरी को आरजेरी लालू यादव को लेंड फर जॉब मामले में एडी ने पूश्टाज के लिए पटना दफ्तर बुलाया था, लालू के वहाँ पहुशने के बाद एडी निये उनसे 10 घंटे की पूश्टाज की और 50 सवाल पूछे, कहा जा रहा है कि इन सभी सवालों को वीडियो रिकॉर् जिस वक्त लालू यादव से पूश्टाज की जा रही थी, उस वक्त उनकी बेटी मीसा भारती भी मौजूग थी, आर्जेटी कारिकर्ता भी पूरा दिन पटना के एडी दफ्तर के बाहर खड़ी हुए थे, किसने क्या कहा इतना ही नहीं, पहले आर्जेटी ने लालू या यादव की प्रतिक्रिया भी सामनी आई, उन्होंने बीजोपी की सरकार पर निशाना साथ दिया, धरसल उन्होंने सोचल मेरिया पर लिखा, आदर्णिय लालू प्रसाद जी की उम्र अस्था और बिमारी के बावजोद 9 घंटे तक पूश्टाज संस्थाओं के पतन की पर का श्था है, बाजपा सरकार को मठिया मेट कर लोक्तंत को मरियादाओं की रक्षा करें, वहीं आरजडी चीफ और लालू यादव की बेटी रोहनी आचारे ने भी बीजोपी पनीशाना साथ ते वे कहा, लोग कहते लालू और लालू परिवार जुकेगा नहीं, छापो प प्रतारित परिशान करोगे, उससे और जादा मजबूत होगा लालू रावडी परिवार, अब बीजोपी ने भी इस पर प्रतिक्रिया दी, लालू यादव से एडी की पूश्ताज पर बीजोपी नेतार अवीश अंकर पसाद ने तंज कसते वे कहा, कि आप लोटेंगे त अदेशा जताया था कि सरकार उनके पिता को गिरफतार कर सकती है, तो ये था लालू परिवार का मैटर किन-किन घोटालों में उनका नाम है, और किस तरह से लालू परिवार पर इस तरफ एडी और सीबियाई का सिकंजा जो है, वो कस्ता जा रहा है, लेकिन ये बिहार तक क को लेकर भी एडी की पूछता जारी है, दरसल एडी के नोटिस के बाद गायब रहे जारखन के मुखे मंतरी हिमन सोरीन का पता चल गया है, रिपोर्ट के मताबिक वो राची में है, खबरों की माने तो सूत्रों के हवाने से बताया गया कि सोरीन 29 जन्मरी की रात को ही में सका, अब हेमन पर क्या आरूफ है? ऐसा नहीं है कि पहली बार हेमन का नाम इसे सामने आ रहा हूँ, हेमन सोरीन का नाम पहली भी सामने आ चुका है सबसे बड़ा सवाल ये है क्यों AD हेमन सुरेन के खिलाब कारवाई कर रही है जारखन, मुक्ती, मोर्चा और हेमन सुरेन जहां इसे राज़ितिक से प्रेरित कारवाई बता रही है तो वहीं BGP से ब्रस्ट अचार के खिलाब सकते बता रही है फिलाल AD जिस मामले में हेमन सुरेन पर कारवाई कर रही है वो जमीन और खनन गोटाले से जुड़ा हुआ है सुरेन को इसी मामले में मनी, लॉंडरिंग, निवारन, अधिनियम की धारा पचास के तहर जार्च के संबन में दस समन जारी किये गए जार्च एजनसी दो प्रमोख मामलों की जार्च कर रही है जिसमें राज्जो की राज़दानी में अवैद खनन और जमीन घोटाले शामिल है जमीन घोटाले का मामला सीना के कबजे वाली जमीन की खरीद बिक्वी से जुड़ा हुआ है फरजी नाम पता के आधार पर जार्खन में सीना की जमीन की खरीद फरोग्थ हुई थी इस सिलसले में राज्ची नगर निगम के एफायार दर्ज करवाई थी इडी ने उसी एफायार के आधार पर प्रवतन मामले की सुषना रिपोर्ट दर्ज करके जाज शुरू की थी इसके लावा एडी 2022 से राज्ज में अवयद खनन से हुई आए के 100 क्रोल रुपे की जाज भी कर रही है अब तक क्या क्या हो चुका है जमीन घोटाला मामले में एक आईए सदिकारी और दो वेपारियों से 14 लोगों को गिरफतार किया जा चुका है 2011 बैच के आईए सदिकारी छवी रंजन इस मामले में एडी की गिरफ्त में है रंजन राजजी के समाज का ल्याण विभाग के निदेशक और राजजी के उपायूत के रूप में कर रहे थे इडी ने इसी महीने अवैद खनन की मली लॉंडरिंग जाज के तैस सोरीन के प्रेस सलहाकार साहिब गंज जिले के अधिकारी और एकपूर विधा के परिस्रों पर भी छापे मारी की थी इस दोरान लारोपी के पास जरूरी दस्तावेश भी मिले इडी अब तक 236 करोड रुपे की संपत्ति कुरक कर चुकी है इडी ने सोंबार को जार्खन के मुखे मंत्री हिमन सोरेन के दिल्ली स्थितावास पर छापा अबारा इस दोरान सीम तो नहीं मिले लेकिन इडी की टीम ने उनके घर से भारी मात्रा में कैश परामद हुआ है इडी के मताबिक हिमन सोरेन के घर से करीब 36 लाख रुपे कैश मिला इसके लावा इडी ने उनकी दो लग्जरी कार भी जब्त कर ली है इडी ने इन दोनों मामलों में हिमन सोरेन को 8 समन भेजे 13 जन्वरी को जार्खन के मुखे मंत्री हिमन सोरेन को 8 समन जारी कर उन्हें 16 जन्वरी से 20 जन्वरी के वीच मामले में पूश्टाज के लिए उपलब्ध होने को कहा गया लेकिन हेमत ने ना तो कोई जवाब दिया ना ही उपलब्ध हुए इसके बाद E.D. ने पिछले दिनों ही दसवा समन भेजा था अब आगे क्या हो सकता है समवार को E.D. के कारवाई और पूरे दिन लाब पता रहने के बाद E.D. के शेत्रे कारले को मुखे मंतरी कारले के तरफ से समवार देर रात एक ओफिशियल लेटर भीजा गया इसमें E.D. को बताया गया है कि हेमन सोरेन 31 जन्वरी को पेश होंगे अब सुत्रों का कहना है कि E.D. इस मामले में हेमन सोरेन को अरेस्ट भी कर सकती है एतिहातन उनके घर के बाहर और अंदर बड़ी संख्या में सुरक्षा कर्मी तैनात किये गए है प्लान B जो मैंने शुर्वात में का था कि हेमन सोरेन का प्लान B क्या है उस पर भी नज़र डाल लेते हैं हेमन सोरेन के गिरपतारी के अचकलों को देखते वे जहारखन मुक्ती मोर्चा ने प्लान B तैयार किया है कहा तो यह जा रहा है किसके लिए सभी वोकस को बड़े प्रदर्शन के लिए तैयार रहने को कहा गया है फलालीडी की कारवाई के खिलाव जेमें की ओर से राच्ची में प्रदर्शन भी किया जा रहा है राज्य के कई जिलों के जियम कारेकरता राची पहुंचे हुए हैं ये कारेकरता राची के मुरहाबादी मैदान में जमा है इसके लावा हीमन सोरीन की पतनी को सीम बनाने की भी चर्चाएं तेज हैं काल तो ये जा रहा है अगर हीमन सोरीन गिरफतार होते हैं उनकी पतनी को विधायक दल का नेता चुना जा सकता है अब इससे समझा जा सकता है कि बिहार सले का जारकर तक जो एडी के छापे मारी है वो लगातार जारी है अब एक तरफ विपक्षी दल तो इसे कहरें कि सरकार डरी हुई है इसी वजोसे केधर अजणसियों को गलत इस्तमाल हो रहा है तो दूसरी तरफ सत्ता पक्ष ये कह रहा है कि भरस्ट अचार जो करेगा वो बचेगा नहीं और सरकार ने ठाना है कि भरस्ट अचार मुक्त पूरा भारत कर दिया जाएगा और ये तो शुर्वारत है आने वाले समय में बहुत सारी ऐसी तस्वीर हमें नजर आ सकती अब सव क्योंकि आने वाले समय में बहुत कुछ बदलाव हो सकता है अट नाइन में आज के लिए इतना ही कर फिर लौटेंगे किसी और मुद्धे पर बात करेंगे नमस्कार